हेलो दोस्तों, तो कैसे आप सब, आप सबका स्वागत है At Mix में। आज की स्पेशल वीडियो में आप सबका स्वागत है। अगर आप अपने dog breed को चिकन और बॉइल्ड एग देते हो ये सोच के कि उसमें प्रोटीन ज़्यादा मिलेगा, तो आप गलत हैं। आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कुछ ऐसी चीज़ जिसमें चिकन और एग के मुकाबले में ज़्यादा प्रोटीन है, और अगर आप वेजिटेरियन भी हो तो भी आप ये दे सकते हो। तो ज़रूर से ये वीडियो देखिएगा, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो है और आपके dog के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होगी। इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पे अभी न्यू हो आप तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जो चीज़ आप चिकन और एग के बदले अगर प्रोटीन के लिए देते हो तो उसके मुकाबले में अगर आप Soyabean अगर आपके dog breed को देते हो तो उससे उसको ज़्यादा प्रोटीन मिलता है। साथ साथ Soyabean में आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलेगा अगर आप अपने dog को देते हो तो। लेकिन कुछ कंडीशंस होती है जिनमें आपको नहीं देना चाहिए, तो वो भी मैं आपको आगे बताऊँगा, तो ज़रूर से देखिएगा आगे तक वीडियो। Soyabean में आपको कई सारी चीज़ें देखने को मिलती है, उनमें से एक है ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स, साथ साथ इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स भी देखने को मिलते हैं जो dog के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल है। ये जो ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स है, इसके चलते आपके dog breed का जो फर है, साथ साथ उसकी स्किन है, उसमें काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट करेगा, उसका स्किन अच्छी रहेगी, एलर्जीज नहीं होगी जल्दी से। और इसके कुछ नुकसान हो सकते हैं, जैसे कि मैंने कहा कि कुछ कंडीशन में नहीं दे सकते, तो वो मैं बताऊंगा, तो ज़रूर से देखिएगा। अब अगला सवाल आता है, इसे ड्राई दे या वेट दे। कई सारे लोग पूछते हैं कि इसे सूखा देना चाहिए या वेट। तो इस चीज़ में मैं बोलूँगा आप वेट दीजिए, ये ज़्यादा बेनिफिशियल होगा उसके लिए। थोड़ा सा वार्म वाटर लीजिए आप, उसमें से आप दस या आठ पीसेस दे सकते हो उसके जो Soyabean के होते हैं वो। ज़्यादा अमाउंट में फीड ना करें, इसके चलते प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए मिनिमम आप चाहे तो आठ, दस या बारह दे सकते हो, फीड कर सकते हो अपने dog breed को। तो अगर आप वार्म वाटर में भिगो के दे देते हो अपने dog breed को, ये इससे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा। एडवांटेजेस में जैसे मैंने बताया, फ़र अच्छा होगा, स्किन अच्छा होगा, साथ साथ आपका dog breed अगर वीक होगा, एनर्जेटिक नहीं होगा, तो इसके चलते वो एनर्जेटिक भी बनेगा, साथ साथ थोड़ा वेट भी गेन करेगा अच्छे से। ऐसा नहीं कि मोटा हो जाएगा, लेकिन उसे अच्छे से प्रोटीन मिलेगा और प्रॉपरली डाइट मेंटेन रहेगी उसकी। और जैसे मैंने बोला है, वेट अगर आप देते हो तो वो भिगो के कारण वाटर सोख लेता है, उसके चलते उसमें वाटर की क्वांटिटी भी ज़्यादा हो जाती है, इसलिए वेट करके अगर दोगे आप थोड़े से वार्म वाटर में तो अच्छा रहेगा। साथ साथ एक चीज़ का ज़रूर याद रखें कि आपको रेगुलरली नहीं देना है। कई सारे लोग सोचेंगे कि हाँ बहुत ज़्यादा अच्छा है तो मैं रेगुलर देना स्टार्ट कर देता हूँ, तो ऐसा नहीं करना है। अगर आप वीक में दो बार या तो तीन बार दो तो वही काफ़ी इनफ है आपके dog breed के लिए, और आपको दो से तीन बार ही देना है उसे। तो जैसे मैंने बोला था कि किन सिचुएशन में नहीं देना चाहिए, तो फर्स्ट वन, अगर आपको फीमेल dog breed है और उसके बेबीज़ नहीं चाहिए, इसलिए आपने कोई ऑपरेशन करा के रखा है उसका, तो इस सिचुएशन में अगर आपके dog breed को आप ना दें तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि फीमेल्स में हार्मोनल चेंजेस हो सकते हैं इसको देने के कारण।
सेकंड, अगर आपके dog breed में थायराइड हो, यानी आपके dog breed को थायराइड हो, तो आपको बिल्कुल उसको देना नहीं है, इसके चलते उसको प्रॉब्लम हो सकती है। तो बस ये दो चीज़ें आपको ज़रूर से याद रखनी है। इनके अलावा अगर आप Soyabean देते हो, यानी ये दो प्रॉब्लम नहीं हो आपके dog में या फिर आपके dog breed को, तो आप आसानी से दे सकते हो। इसके चलते काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स आपको देखने को ज़रूर से मिलेंगे dog breed को। याद रहे एक्सेसिव फीड ना करें, जैसे मैंने बताया हफ्ते में दो या तीन बार दे, इससे काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा dog breed को, और भिगो के दे। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो, आशा करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी, काफ़ी ज़्यादा नॉलेज मिली होगी। तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं। मिलता हूँ मैं आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thank you for watching.